वीके न्यून राश्ट्र के नाम आज का पता है तो कल का नहीं और कल का पता है तो आके आने वाला कल कैसा होगा वो नहीं पता हर को इस जगहा पर आना चाहता है और अपने आपको स्टार बनता हुआ देखना चाहता है मगर इसके पीछे एक काला सच भी है और ये है फिल्मों और वेब सीरीज का काला सच जैसे कि आप जानते हैं कि बॉलिवुड फिल्मों और सीरीज में एक्शन ड्रामा कम पॉनोग्राफी जादा डाली जाती है अब इसी मामले में अभिनेतरी गेहना वशिस्ट और एक फिल्म प्रोडक्शन को ओडिनेटर और तीन बॉनों को गिरफतार किया गया है इन लोगों पर एक चोबिस साल की मॉडल के साथ रेप करने का मामला दर्ज हुआ है हालकि ये मामला एक साल पुराना है वैसे गेहना वशिस्ट अगर आपको याद ना हो तो हम आपको याद दिला देते हैं कि ये गंदी बात वाली एक्ट्रिस है जो की एक सीरीज है और ऐसे में ये मामला अब शिल्पा शिठी के पती के इर्दगिर्द भी खूमता हुआ नजर आया इस मामले की जो आज आपको बता दी कि स्पेशल इंवेस्टिकेशन टीम कर रही थी और ये टीम चार मामलों की जाज में तकरीबर एक साल से चुटी हुई है इस मामले में पुलिस ने फिल्म को और्डिनेटर नरेश पाल, सलीम शयद, अब्दुल सयद, अमन बर्नलवाल को गिरफतार किया है और कई दिन सलाकों के भीतर गुजारने के बाद राज कुंदरा की बात करें तो अब जबानत से बाहर है पुरिस अधिकारी के मुताबक इस मामले में शिकायत करता मॉडल ने 2021 के जनवरी महीने की 11 तारी को पुलिस टेशन में कम्प्लेन दर्ज कराई थी अपनी शिकायत में पीडिता ने लिखा था कि अभी नेतरी गहना वस्चिस ने उन्हें एक वेब सीरीज ओफर की थी और उसमें एक रूल ओफर किया था और ये वेब सीरीज एक रॉयल कपल और तीन बॉनों की कहानी थी हाला की पीडिता के मताबिक जब वो बंगले पर पहुँची यानि जहां पर शूटिंग चल रही थी तो वहाँ पर उसके साथ जबरजस्ती करके तीन बॉनों के साथ सेक्स कराने की कोशिश की गई और कहा गया तो देखिए जिस तरह से अगर सीरीज और वॉलिबूट की बात करी जाए तो दूर से लगता है कि यहां पर फिल्में कितनी असान होगी, कितनी असानी से पैसा कमा लिया जाता है लेकिन गेहना वस्स जैसे आक्टर एक्टरिस जब यहाँ पर जाते है तो इस थारा की हलकते वो करते है आपका इस वीडियो में क्या कहना है विडियो को लाइक और शेयर करें और हमारे चानल को इसी तरह की ख़बर जानने के लिए सब्सक्राइब करना ना भूले, धन्यवाद